आयोध्या में दीपोटसव पर दिखा अद्भुत नजारा जिसने भी देखा वो देखतार रह गया रामकी नगरी आयोध्या में दीपोटसव पर अद्भुत नजारा देखा गया है जब सर्यू के तट पर 21 लाक से भी जादा दिये जलाए गए हैं रोशनी से नहाया सर्यू का तट पर नजारा कुछ ऐसा रहा कि जिसने भी देखा वो देखता रह गया जो भी इस मौके पर मौझूद रहा वो इस एतिहासिक पल का हिस्सेदार बना मौके पर मौझूद हर व्यक्ती ने इस द्रश को अपने कैमरे में कैड कर लिया है ये वो द्रश है जो साल भर के इंतिजार के बाद एक बर फिर आयोध्या वासियों को देखने को मिला है इस अफसर पर देश विदेश के परिटक भी आयोध्या में मौझूद रहे इस अद्बुत द्रश के साक्षी 54 देशों के राजनाइक भी बने हैं जिने दी पोट्सव का निमंतर दिया गया था वहीं इस दोरान राजिपाल, अनंदी बेन पटेल और सियम योगी अदितनात दिये जलाने वाले स्वयम सेवकों का उत्सा बढ़ाने के लिए वहाँ पर मौझूद रहे दियो से रोशन अयोध्या के इस वीडियो को देखिए जिसमें घाट हर तरफ रोशन दिखाई दे रहे हैं ऐसा लग रहा है जैसे रोशनी की जालरे लगाई गई हो एक तरफ जहां वॉलेंटियर सर्यू के क्यावन घाटो पर दिये जला रहे थे तो दूसरी तरफ सीम योगी अधितनात सर्यू माता की आरती कर रहे थे इस अफसर पर प्रशासनिक अधिकारी भी सीम योगी के साथ मौझूद रहे बता दे कि 2017 में जब से सीम योगी अधितनात सत्ता में आये हैं तभी से आयोध्या में दीपोट्सव मनाने की शुरवात की गई है पहले वर्ष में कुछ लाक दिये जलाए गए उसके बाद हर साल दियों की संख्या बढ़ती चली गई पिछले साल तो 15,76,000 दिये जलाए गए थे जबकि 2023 में केवल राम की पैड़ी पर 21,00,000 से भी जादा दिये जलाए गए हैं